नमस्कार, प्रणाम, सत श्री अकाल मेरे किसान भाइयों। मैं विनय आपके अपने YouTube channel farming with vinay में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे परवल में ये सफेद मक्खी, सफेद मक्खी जो लग जाती है उसके बारे में कि इसका क्या उपचार किया जाए, इससे कैसे निदान पाया जाए। ये सफ़ेद मक्खियाँ जब बरसात का मौसम आता है, टेम्परेचर अप डाउन होता है, तो इस समय ये मक्खियाँ लग जाती हैं और परवल के पत्तों पे ये लग के परवल के फसल को पूरी की पूरी बर्बाद कर देते हैं, फसल चाट देते हैं, पूरे पत्ते चाट देते हैं। तो हम आपको दिखाएंगे ये कैसे चाटते हैं। ये देखिए, मैं आपको नज़दीक से दिखा रहा हूँ। ये देखिए, परवल के पत्ते को ये जालीदार नुमा ये चाट देते हैं। ये देखिए ऐसे, इसी प्रकार से ये सारे के सारे पत्ते चाट करके ख़त्म कर देती हैं सफ़ेद मक्खियाँ। ये आप देख सकते हैं किस प्रकार से इन्होंने इस पे, इस परवल पे अटैक हुआ है। ये देखिए, ये चारों तरफ ऐसे ये मक्खियाँ चाट दे रही हैं। आप अदर जगह खेत में भी देख सकते हैं, कुछ दूरी पे वो है, आपको दिखाई पड़ रहा होगा। देखिए, ये सारा जो परवल में ये जो है सफेद मक्खी का अटैक हो चुका है। इसके लिए आपको हम आज दवा बताएंगे, तो इस वीडियो पे लास्ट तक बने रहे मेरे किसान भाइयों। अगर ये जानकारी आपको सही लगे तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर, करना ना भूलिएगा मेरे किसान भाई। तो हम आज बात करेंगे कि सफेद मक्खी के उपचार के लिए कौन सी दवा चलाएं। सफेद मक्खी के उपचार के लिए जो ऐसे पत्तियां चाट करके जालीदार नुमा बना देती हैं, उसके लिए आपको लेना है इक्का। आप देख सकते हैं इंसेक्टिसाइड ये मेडिसिन है। ये सफेद मक्खियों का देखिए इस पे लोगो भी बना हुआ है। ये, ये 20 ग्राम है। आपको 20 ग्राम पर पंप के हिसाब से स्प्रे करना है और सफेद मक्खियों से आपको छुटकारा मिल सकता है। तो इन सब के लिए आप इक्का का प्रयोग करें। एक बार फिर देख सकते हैं आप इक्का सफेद मक्खियों के लिए, तो इसका प्रयोग अवश्य करें और इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है मेरे किसान भाइयों। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगे तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। अगर उचित सलाह आपके पास भी हो तो कमेंट ज़रूर करें मेरे किसान भाइयों। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।